नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी साथी बहुत ही अच्छे से होंगे और आप सभी अपने स्टडी में पूरी तरह से मस्त होंगे। तो प्यारे साथियों, आज का क्लास आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज के क्लास में जो हम लोग करने वाले हैं class 12th biology जीव विज्ञान का जो chapter 1 है, यानी पहला चैप्टर जीवों में जनन reproduction in organism, इसका जो है N C E R T pattern पर top most VVI objective question का क्लास यानी करने वाले हैं, जो आपके सीधे फाइनल बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा। चाहे आप कोई भी राज्य से 12th का बोर्ड परीक्षा देना चाहते हैं तो आप लोग जो है इस क्लास को अच्छे से देखिएगा, क्योंकि हर एक बोर्ड में आपको जो है यानी इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं पूछा जाएगा। ठीक है साथियों, तो इसीलिए आप सभी इस क्लास को अच्छे से देखिएगा और हर एक क्वेश्चन आप सभी मेरे साथ साथ याद करने की कोशिश कीजिएगा। ठीक है साथियों, और हाँ, अगर आपको पीडीएफ कोर्स परचेज करना है तो आप लोग जो है इस नंबर में कांटेक्ट करके अपना पीडीएफ कोर्स जो है ज़रूर परचेज कर लें। ठीक है साथियों, आप कोई भी स्टेट से हैं, आप जो है पीडीएफ कोर्स परचेज कर लें, जिसमें आपको जो है जिसमें आपको यानी टोटल चैप्टर वाइज Objective दिया जाएगा और चैप्टर वाइज सब्जेक्टिव दिया जाएगा। ठीक है साथियों, उसके बाद साथ में हर एक चैप्टर का जो है यानी सॉरी हर एक सब्जेक्ट का जो है 600 600 Objective दिया जाएगा। ठीक है, और साथ में 20 मॉडल सेट दिया जाएगा और यानी 100 यानी सब्जेक्टिव दिया जाएगा, जिससे आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम में पूरा जो है आपको देखने को मिलेगा। जैसे इस बार जो है आया था हमारे द्वारा जितना भी क्वेश्चन कराया गया था, तो इस साल जैसे आया उसी तरह से आप लोग के भी फाइनल एग्जाम में यानी आएगा हमारे द्वारा। तो इसीलिए आप सभी जो है इस कल यानी इस नंबर में कांटेक्ट करके अपना पीडीएफ कोर्स जल्दी से परचेज करके अपना जो है तैयारी को बेहतर कर लें। ठीक है, और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाइएगा, वहाँ पर जो है फ्री में पीडीएफ दे दिया जाता है। ठीक है साथियों, तो चलिए हम लोग जो है बिना टाइम को विलंब किए, बिना टाइम को वेस्ट किए क्लास शुरू करते हैं। क्लास शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा। ठीक है साथियों, और चैनल से नए जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लीजिएगा। आपको जो है यूट्यूब पर में भी आपको फ्री में क्लास दिया जाएगा। ठीक है, यूट्यूब में आपको पर डे क्लास दिया जाएगा, तो इसीलिए आप सभी चैनल से जुड़े रहिएगा। तो चलिए साथियों, हम लोग क्लास शुरू करते हैं, देखते हैं आपके स्क्रीन में पहला क्वेश्चन क्या है, और सभी साथी जो है अपना आंसर यहाँ पर यानी कमेंट बॉक्स लाइव चैट में देते रहिएगा। ठीक है।
तो देखिए साथियों, पहला क्वेश्चन आपको क्या पूछा गया है कि ईस्ट में प्रजनन मुख्यतः किसके माध्यम से होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिहार बोर्ड, उत्तर प्रदेश बोर्ड और झारखंड बोर्ड में पूछा गया क्वेश्चन है कि ईस्ट में प्रजनन जो है मुख्यतः किसके माध्यम से होता है, तो आपको याद रखना है मुकुलन के द्वारा। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। Reproduction in yeast mainly occurs यानी थ्रू व्हाट, तो वो बडिंग हो जाएगा। इसका right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं मेरे साथियों दूसरा नंबर, दूसरा आपके स्क्रीन में युग्मक सामान्यतः किस प्रकार के होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, VVI क्वेश्चन है, ठीक है, आपको याद कर लेना है। बिहार बोर्ड, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में पूछा गया क्वेश्चन है। तो युग्मक सामान्यतः किस प्रकार के होते हैं, तो वो हैप्लॉइड होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं, हैप्लॉइड होते हैं, मतलब एक गुणक होते हैं। नेक्स्ट चलते हैं साथियों तीसरा नंबर, तीसरा आपके स्क्रीन में देखिए क्या पूछा गया है कि निम्नांकित किसमें पादप कार्य जो है अगुणित होता है, इनमें से कौन सा पादप काय जो है अगुणित होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शैवाल, कवक और ब्रायोफाइट्स, ये तीनों जो है ना हैप्लॉइड होता है। इसका right answer option number D हो जाएगा, इनमें से सभी। नेक्स्ट चलते हैं साथियों चार नंबर, जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं आप लोग लाइव चैट कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपना आंसर देते रहिएगा ताकि आपको इस चैप्टर का पूरा क्वेश्चन अच्छी तरह से याद हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं चार नंबर क्या पूछा गया है कि अदरक में कायिक प्रवर्धन किसके द्वारा होता है। देखिए साथियों अदरक में जो कायिक प्रवर्धन होता है वो किसके द्वारा, तो आपको याद रखना है वो राइजोम के द्वारा। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। व्हाट कॉजेज यानी वेजिटेटिव प्रोपोगेशन यानी प्रोपोगेशन इन जिंजीर, तो वो राइजोम, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। और ये क्वेश्चन चार स्टेट में पूछा गया है, बिहार में पूछा गया है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, झारखंड बोर्ड, क्योंकि देखिए चारों स्टेट का जो है ना यानी सभी राज्य का जो 12th का बोर्ड एग्जाम होता है तो उसका सब सिलेबस जो है ना सेम होता है, ठीक है, इसीलिए आप सभी इस क्लास को अच्छे से देखिएगा। पाँच नंबर देखिए, कंद किसका रूपांतरण है। देखिए कंद जो है वो रूपांतरण जो है वो किसका है, तो आपको याद रखना है साथियों, इसका राइट आंसर हो जाएगा तना का। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं सिक्स नंबर, काजू निम्नलिखित में से कैसा फल है। देखिए साथियों काजू जो है वो निम्नलिखित में से कैसा फल है, बताइएगा इसका राइट आंसर। चार ऑप्शन आपके सामने है, तो आपको याद रखना है वो एक नट फल है, ठीक है, इसका right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग सेवन नंबर, सेवन आपके स्क्रीन में क्या पूछा गया है, जेम्यूल्स का निर्माण किस में होता है? तो जेम्यूल्स का जो निर्माण होता है ना, तो वो हेयर आर जेम्यूल्स फॉर्म, तो आपको याद रखना है यानी स्पॉन्ज। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं साथियों एट नंबर, एट आपके स्क्रीन में 124 शुक्राणुओं के निर्माण में कितने अर्धसूत्री विभाजन की आवश्यकता होती है? देखिए 124 शुक्राणुओं के निर्माण में जो है वो कितने अर्धसूत्री विभाजन की आवश्यकता होती है, तो वो इकतीस अर्धसूत्री की, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। यानी एक शुक्राणु से जो है ना यानी चार अर्धसूत्री विभाजन होता है, तो 124 शुक्राणु से कितना होगा, तो 124 अपॉइंट फोर कीजिएगा तो इसका राइट आंसर 31 होगा, ठीक है साथियों। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं नाइन नंबर, केचुआ प्राणी है, तो केचुआ कैसा प्राणी है, तो आपको याद रखना वो एक द्विलिंगी है, यानी बाइसेक्सुअल होता है केचुआ। क्या होता है, तो बाइसेक्सुअल होता है। नेक्स्ट चलते हैं टेन नंबर, इनमें से कौन सा भाग अगुणित है, इनमें से कौन सा भाग जो है ना हेप्लॉइड है, which part of this this is यानी हेप्लॉइड, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पराग। पराग जो होता है वो हेप्लॉइड होता है, ठीक है साथियों। और जो पराग कोश होता है अंडाशय होता है, और युग्मनज जो होता है वो द्विगुणित होता है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं ये इलेवन नंबर, इनमें किसे बंगाल का आतंक कहा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन जो है ना इस बार यानी आपको पूछा गया था और 2024 में भी पूछा गया है, ठीक है, आपको याद रखना है। और 2022 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान रखना है, याद रखना है साथियों। और एमपी बोर्ड में 2021 में पूछा गया है और बिहार बोर्ड में 2024 में पूछा गया है। इनमें किसे बंगाल का आतंक कहा गया है, तो आपको याद रखना है जलकुंभी को। राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट चलते हैं साथियों बारह नंबर। देखिए इस चैप्टर का आपको कहीं से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो इससे आपको बाहर नहीं पूछे जाएंगे साथियों। देखिए इससे पहले आपको बंगाल का आतंक बता दिए, अब यहाँ पर देखिए कि इनमें कौन जो है ठहरे हुए पानी में उगकर ऑक्सीजन खींच लेता है। देखिए जो पानी जो है ना वो देखिएगा तालाब में ठहरा हुआ रहता है तो उसमें जो है ना क्या करता है, उगकर ऑक्सीजन खींच लेता है, तो वो कौन है, तो वो जलकुंभी है, ठीक है। वाटर हाइसिंथ जो है ना वो एक बंगाल का आतंक भी है और यानी ठहरे हुए पानी में उगकर ऑक्सीजन को भी खींच लेता है, ठीक है। और बिहार बोर्ड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, ये तीन स्टेट में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं तेरह नंबर, जब नर और मादा गेमिट में युग्मन होता है तब ये कहलाता है। देखिए जब नर और मादा दोनों गेमिट जो है युग्मन होगा तब ये क्या कहलाएगा, तो आपको याद रखना है लैंगिक जनन कहलाएगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहलाएगा। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं चौदह, मध्य चक्र पाई जाती है। देखिए साथियों मध्य चक्र जो पाई जाती है वो किसमें, तो आपको याद रखना है मध्य चक्र जो पाई जाती है भेड़ में, कुत्ते में और गाय में, ये तीनों में पाई जाती है। इसका right answer option number D इनमें से सभी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं पंद्रह नंबर, उच्च श्रेणी के पौधों में निषेचन होता है। देखिए साथियों, उच्च श्रेणी के पौधों में जो निषेचन होता है तो वो कैसा, तो उसमें आंतरिक निषेचन होता है, इंटरनल जो है फर्टिलाइजेशन होता है। किसमें, तो वो जो है हायर प्लांट्स में, यानी fertilization occurs in higher plants, internal fertilization, ठीक है, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं सोलह नंबर, शल्ककंद का उदाहरण है। देखिए साथियों, शल्ककंद का जो उदाहरण है वो क्या है, तो आपको याद रखना है प्याज है। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं सत्रह नंबर, स्तनधारियों में निषेचन कहाँ होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सत्रह नंबर भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक एक क्वेश्चन आपको याद कर लेना है। स्तनधारियों में निषेचन कहाँ होता है, तो वो फेलोपियन ट्यूब में, फेलोपियन नलिका में। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं अठारह नंबर, प्राकृतिक अनिषेक जनन यानी पार्थेनोजेनेसिस पाया जाता है। देखिए साथियों, प्राकृतिक अनिषेक जनन जिसको हम लोग पार्थेनोजेनेसिस कहते हैं, तो वो पाया जाता है वो किस में, तो वो मधुमक्खी में पाया जाता है, ठीक है। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं साथियों उन्नीस नंबर, द्विनिषेचन का परिणाम है। देखिए द्विनिषेचन का परिणाम इनमें से कौन है, तो आपको याद रखना है, इसका राइट आंसर हो जाएगा भ्रूणपोष। भ्रूणपोष जो होता है वो द्विनिषेचन का परिणाम होता है, ठीक है, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। और भ्रूणपोष जो होता है वो त्रिगुणित होता है, ये भी याद रखिएगा। क्या होता है भ्रूणपोष, तो वो त्रिगुणित होता है। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी नंबर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बीजाणुओं द्वारा जनन करने वाले पौधे जैसे मॉस, फर्न सामान्यतः किस समूह में रखे जाते हैं? देखिए द्वारा, देखिए दोस्तों कि बीजाणुओं द्वारा जनन करने वाले पौधे जैसे मॉस, फर्न जो होते हैं वो कौन से समूह में रखे जाते हैं, तो वो क्रिप्टोगैम्स में रखे जाते हैं, ठीक है, राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी वन, वह परिवर्तन जो लार्वा को वयस्क के रूप में परिवर्तित करते हैं कहलाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए वह परिवर्तन जो लार्वा को वयस्क में परिवर्तित करते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं, तो उसे हम लोग कायांतरण कहते हैं। राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी टू, भ्रूणपोष में कितने क्रोमोसोम होता है? आपको ये भी क्वेश्चन में बता दिया सब साथियों, ठीक है, ठीक है कि भ्रूणपोष जो होता है वो त्रिगुणित होता है और भ्रूणपोष जो होता है वो एक द्विनिषेचन का परिणाम भी होता है, ठीक है, तो इसीलिए इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, थ्री एन यानी त्रिगुणित। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट चलने से पहले अगर आपको पीडीएफ नोट्स हमारे द्वारा अगर आपको परचेज करना है तो इस नंबर में कॉन्टेक्ट जरूर कर लीजिएगा। आपके साढ़े चार सौ प्लस का सपना आप खुद यानी साकार कर सकते हैं हमसे जुड़ करके, ठीक है साथियों, क्योंकि मेरे द्वारा जितने भी क्वेश्चन दिया जाता है आपके बोर्ड एग्जाम में लगभग यानी 99% आपको क्वेश्चन वहां पर देखने को मिलेगा। अगर आप अभी से लेकर के परचेज करके अपना तैयारी को बेहतर करेंगे और हर एक क्वेश्चन अच्छे से याद कर लेंगे तो आपको साढ़े चार सौ नंबर लाने से कोई नहीं रोक सकता है। ट्वेंटी थ्री नंबर देखिए, जब संतति की उत्पत्ति एकल जनक द्वारा होती है तब ये क्या कहलाता है? बताइए साथियों, ये भी आपको यानी पता होगा कि जब संतति की उत्पत्ति अगर एकल जनक मतलब एक के द्वारा जनन करे तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? तो उसे हम लोग यानी अलैंगिक जनन कहेंगे, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहेंगे। और अगर उसी में यानी जब संतति की उत्पत्ति नर और मादा दोनों से अगर हो तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? लैंगिक जनन कहते हैं। तो एकल जनक का बात आया तो अलैंगिक जनन हो जाएगा, राइट आंसर बी। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी फोर नंबर। देखिए क्या पूछा गया है, इनमें से कौन नर युग्मक से संयोजन करके भ्रूणपोष बनाता है? इनमें से कौन है जो नर युग्मक से भ्रूणपोष करके यानी नर युग्मक से संयोजन करके भ्रूणपोष बनाता है? तो वो सेकेंडरी न्यूक्लियस यानी द्वितीय केंद्रक। और ये बिहार बोर्ड में 2009 में, में पूछा गया है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी फाइव, स्तनधारी के शुक्राणु के मध्य भाग में क्या पाया जाता है? तो स्तनधारी के जो शुक्राणु के मध्य भाग में पाया जाता है तो वो माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। और ये बिहार बोर्ड में 2009 और 11 बारह में पूछा गया है, ठीक है, आप उठा के देख लीजिएगा बिहार बोर्ड का क्वेश्चन, ठीक है। और एमपी बोर्ड में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है कि स्तनधारी के शुक्राणु के बीच वाले भाग को में क्या पाया जाता है, तो वो माइटोकॉन्ड्रिया। नेक्स्ट चलते हैं, देखिए चमगादड़ द्वारा परागण को क्या कहते हैं? देखिए ये क्वेश्चन बिहार बोर्ड, यूपी, मध्य प्रदेश और झारखंड ये चार बोर्ड में पूछा गया है। चमगादड़ द्वारा परागण क्या कहलाता है? तो वो किरोप्टेरोफिली कहलाता है, राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी सेवन, जनक समान जीव प्राप्त हो सकता है किससे? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जनक समान जीव जो है प्राप्त हो सकता है तो वो किससे? तो विखंडन से यानी फ्रॉम फिजन से। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। इंग्लिश वाले अपना जो है नीचे में देख लीजिएगा, इंग्लिश हिंदी दोनों मीडियम में आपको पीडीएफ मिल जाएगा। कोई भी स्टेट से है आप लोग कॉन्टेक्ट करके अपना अपना स्टेट का जो है पीडीएफ जल्दी से परचेज जरूर कर लें। द्विखंडन किस में पाया जाता है? तो वो अमीबा तथा पैरामेशियम में पाया जाता है। और अमीबा और पैरामेशियम में कैसा द्विखंडन पाया जाता है? तो आपको ये भी याद रखना है कि अनुप्रस्थ द्विखंडन पाया जाता है, ठीक है साथियों। कैसा द्विखंडन पाया जाता है अमीबा और पैरामेशियम में? तो अनुप्रस्थ द्विखंडन पाया जाता है। जैसे कि आपको 2023 में क्वेश्चन पूछा गया था कि अमीबा और पैरामेशियम में कैसा जो है द्विखंडन पाया जाता है, तो उसमें जो है ट्रांसवर्स यानी द्विखंडन पाया जाता है, अनुप्रस्थ द्विखंडन पाया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी नाइन नंबर, मुकुलन द्वारा जनन किस में होता है? तो मुकुलन द्वारा जनन जो होता है वो ईस्ट में होता है। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। ये क्वेश्चन चार स्टेट में पूछा गया है। और देखिए तीस नंबर, ये बिहार बोर्ड में पूछा गया है, जलकुंभी पैंसठ हजार से अधिक पौधे कितने माह में उत्पन्न कर सकता है? How many months can water hyacinth produce more than sixty five thousand plants? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एट मंथ, यानी आठ माह में जो है पैंसठ हजार से अधिक जो है पौधे उत्पन्न कर सकता है जलकुंभी, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं थर्टी वन नंबर, थर्टी वन क्या पूछा गया है, देखिए क्या पूछा गया, इनमें से कौन केवल एक बार अपने जीवन काल में पुष्प पैदा करता है। 2024 में पूछा गया है बिहार बोर्ड में कि यानी इनमें से कौन है जो यानी एक बार अपने जीवन काल में पुष्प पैदा करता है, तो वो है बांस। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A bamboo. Next चलते हैं थर्टी टू नंबर, ऋतु स्राव चक्र किसमें होता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होता है वो किसमें होता है। तो आपको बता दें मेरे साथियों, यानी ऋतुस्राव चक्र मनुष्य में और यानी बंदर में, चिंपैंजी, ये तीनों में पाया जाता है। इसका राइट आंसर इनमें से सभी हो जाएगा। और वहीं पर बात करें तो मध्य चक्र किस में पाया जाता है, तो मध्य चक्र कुत्ता, भेड़, गाय में पाया जाता है, ठीक है। मध्य चक्र का बात करें तो आपको सीधे किस में जाना है, तो गाय, भेड़, बकरी में जाना है, ठीक है। और अगर ऋतुस्राव की बात आए तो मनुष्य, बंदर और चिंपैंजी में जाना है। नेक्स्ट चलते हैं थर्टी थ्री, मनुष्य के युग्मकों में गुणसूत्र की संख्या। देखिए साथियों, मनुष्य के युग्मक की बात आए तो उसमें गुणसूत्र की संख्या 23 होता है, ठीक है। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं थर्टी फोर नंबर, इनमें कौन जो है अंडपर्जक प्राणी है। इनमें से अंडपर्जक यानी अंडपर्जक किसे कहते हैं, अंडा देने वाले प्राणी को जो है हम लोग अंडपर्जक कहते हैं, ठीक है। याद रखना है, अंडा देने वाले प्राणी को क्या कहते हैं, अंडपर्जक कहने कहते हैं। तो इसमें से अंडा मुर्गी भी देते हैं, सांप भी अंडा देते हैं और मगरमच्छ भी अंडा देते हैं। तो राइट आंसर इनमें से सभी हो जाएगा, ठीक है। आपको बस लॉजिक लगाना है। नेक्स्ट चलते हैं थर्टी फाइव नंबर, जब निषेचन जीव के शरीर के बाहर होता है तो उसे क्या कहते हैं। ये तो हर मेरे प्यारे स्टूडेंट को पता होगा कि बाहर होने वाले निषेचन को बाह्य निषेचन कहते हैं और अंदर होने वाले निषेचन को यानी आंतरिक निषेचन कहते हैं, इंटरनल फर्टिलाइजेशन कहते हैं। हमें तो क्वेश्चन पूछा है कि बाहर होने वाले निषेचन को क्या कहेंगे, तो यानी बाह्य निषेचन कहेंगे। और इसको हम लोग इंग्लिश में अगर बात करें, एक और पूछा जाता है तो उसे हम लोग इनविट्रो कहते हैं, ठीक है, इनविट्रो कहते हैं, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट चलते हैं थर्टी सिक्स नंबर, युग्मक स्थानांतरण हो सकता है। देखिए एम वी वी आई है, बता दें साथियों जो आपको पी डी एफ मिलेगा तो उसमें आपको ऐसे ही vvi करके लिखा हुआ रहेगा, ठीक है। देखिए ऐसे आपको अगर vvi लिखा हुआ रहेगा तो उसको आपको याद कर लेना है, ठीक है। पीडीएफ में इसी इसी प्रकार मिलेगा, आपको याद कर लेना है, आपके बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा, हंड्रेड परसेंट है। युग्मक स्थानांतरण हो सकता है तो वो किससे, तो आपको याद रखना है, यानी जल द्वारा, वायु द्वारा और हवा द्वारा, ये तीनों के द्वारा। इसका राइट आंसर इन सभी के द्वारा। नेक्स्ट चलते हैं थर्टी सेवन, निम्न में से किसमें बाह्य निषेचन होता है। देखिए साथियों बाह्य निषेचन किसको कहेंगे, तो यानी बाहर होने वाले, यानी जिस जीव का निषेचन अगर बाह्य होता है तो उसे हम लोग बाह्य निषेचन कहते हैं। तो बताइए इनमें से कौन से जीव का निषेचन बाह्य होता है, तो वो मेढक का, मेढक जो है अपना निषेचन बाहर करता है। नेक्स्ट चलते हैं थर्टी एट, इनमें से किसे किस में जो है जल माध्यम से निषेचन होता है, यानी in which of these fertilization takes place through water medium. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शैवाल, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, ठीक है। राइट आंसर इनमें से सभी हो जाएगा, यानी जल माध्यम से निषेचन करता है शैवाल भी, ब्रायोफाइट्स भी, टेरिडोफाइट्स भी, तो राइट आंसर इनमें से सभी हो जाएगा। और देखिए यहाँ पर VVI लिखा हुआ है, ठीक है, इसी प्रकार पीडीएफ में लिखा हुआ रहेगा, कॉन्टेक्ट करके जल्दी से परचेज कर लें आप लोग। देखिए थर्टी नाइन नंबर कि इनमें से कौन जो है उभयलिंगी पादप नहीं है, इनमें से कौन उभयलिंगी पादप नहीं है साथियों, तो आपको बता दें ये क्वेश्चन चार स्टेट के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, तो आपको याद रखना है उभयलिंगी पादप जो है वो पपीता नहीं है, ठीक है। इसका right answer option number A हो जाएगा, ठीक है, याद रखना है। पपीता क्या होता है, तो पपीता एकलिंगी होता है, ठीक है, ये भी याद रखना है। पपीता कैसा होता है, तो वो एकलिंगी पादप होता है। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग साथियों फोर्टी नंबर, अगेव में वर्धी प्रजनन यानी प्रजनन होता है। देखिए इन एगेव वेजिटेटिव यानी रिप्रोडक्शन टेक्स प्लेस, तो वो किसमें, तो आपको याद रखना है बाय, देखिए बाई नाइटेंगल यानी बुलबुल द्वारा, याद रखना है। अगेव में वो जो वर्धी प्रजनन होता है तो वो किसके द्वारा, तो वो बुलबुल के द्वारा, ठीक है। इसका right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं forty one number, forty one number देखिए क्या पूछा गया है। देखिए साथियों 41 नंबर जो पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन जंतु उभयलिंगी नहीं है, इनमें से कौन सा जंतु है जो उभयलिंगी नहीं है, तो आपको बता दें उभयलिंगी की बात करें तो आपको सीधे घरेलू मक्खी में आ जाना है, जो हाउस फ्लाई होता है वो उभयलिंगी नहीं होता है, ठीक है। इसका right answer option number D हो जाएगा। Which of the following animals is not hermaphrodite, तो वो आपको याद रखना है वो हाउस फ्लाई हो जाएगा। देखिए उसके बाद देखिए फोर्टी टू नंबर, ये भी क्वेश्चन बताएं आपको कि बाह्य निषेचन की बात करें तो आपको जो है इनविट्रो में आ जाना है या फिर आपको बाह्य निषेचन में आ जाना है। तो इनमें यानी शरीर के बाहर होने वाले निषेचन को हम लोग क्या कहते हैं, तो उसे हम लोग इनविट्रो कहते हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। शरीर के बाहर होने वाले निषेचन को क्या कहते हैं, तो इनविट्रो कहते हैं, ठीक है। और आप सभी को लास्ट में एक क्वेश्चन देना चाहते हैं कि इनमें से यानी देखिए इनमें से कौन सा जीव है जो यानी बाह्य निषेचन करता है, तो आपको ऑप्शन दे दे रहे हैं। ऑप्शन ए में हो जाएगा मेढक, ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा क्या गाय, और ऑप्शन सी हो जाएगा शेर, और ऑप्शन डी हो जाएगा सभी। तो आप लोग जो है इसका आंसर आप सभी क्या कीजिएगा कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि बाह्य निषेचन इनमें से कौन करता है। वैसे मैं ये क्वेश्चन आपको बता दिया, ठीक है, तो आप लोग अपना आंसर जो है कमेंट बॉक्स में बताते रहिएगा, ठीक है साथियों। तो चलिए हम लोग का यानी पहला चैप्टर जो है यानी पहला चैप्टर जीवों में जनन, इसका top 42 most VVI objective question NCERT आर टी पैटर्न के आधार पर कंप्लीट हो रहा है। तो अगर आपको क्लास कैसा लगा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर कोई भी क्वेश्चन में आपको डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। और पीडीएफ कोर्स के लिए इस नंबर से कांटेक्ट कर लीजिएगा, seven three double six eight six five triple eight. इस नंबर में आप कांटेक्ट करके अपना पीडीएफ कोर्स ज़रूर परचेज कर लीजिएगा। अभी टाइम है, अभी स्टार्टिंग से अगर आप लोग हमारे द्वारा अगर जितना भी पीडीएफ दिया जाएगा उसको अगर पढ़ लेते हैं तो उम्मीद है कि साढ़े चार सौ से आपको कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है साथियों। तो इसीलिए आप लोग कोई यानी देरी नहीं करें, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और अपना स्टडी जो है जारी रखें। Thank you for watching, bye, take care.